नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो में R S Agrawal maths class six exercise eight C के क्वेश्चन नंबर 9 को बनाने के लिए सीखेंगे। तो सबसे पहले क्वेश्चन को हम लोग रीड करते हैं। कहता है कि what must be added to five x cube minus two x square plus six x plus seven to make the sum x cube plus three x square minus x plus one. Question को सबसे पहले समझना है बच्चों। कहता है कि व्हाट मस्ट बी एडेड, मतलब कि हम क्या ऐड करें टू, इसमें, इस एक्सप्रेशन में हम क्या ऐड करें कि हमारा सम मतलब जोगफल इतना हो जाएगा। ठीक है बच्चों, ध्यान से समझेंगे। कहता है कि क्या ऐड करें इस एक्सप्रेशन में। सपोज कीजिए कि हमारे पास एक नंबर है दस, टेन, इसमें क्या ऐड करें, है ना, ये ब्लैंक्स है, इसमें हम क्या ऐड करें कि हमारा सम जो है वो फिफ्टीन हो जाए। ठीक है, यही क्वेश्चन है। इस एक्सप्रेशन में हम क्या ऐड करें कि सम इतना हो जाए, मतलब टेन में हम क्या ऐड करें कि फिफ्टीन हो जाए। तो आप लोगों को पता चल गया होगा कि टेन में हम क्या ऐड करेंगे कि फिफ्टीन होगा। तो टेन में हम फाइव ऐड करेंगे तो फिफ्टीन होगा। ये फाइव कैसे आया, यही प्रोसेस हमें यहाँ करना है। तो इसमें हुआ क्या बच्चों, ये फिफ्टीन इधर आ गया और इसमें हम सब्ट्रैक्ट कर दिए टेन, तो फिफ्टीन में टेन सब्ट्रैक्ट हुआ क्या आया, फाइव आया। बस ठीक सेम इसी तरह से यहाँ करना है। इस एक्सप्रेशन को हम पहले लिखेंगे, चलिए हम लोग लिखते हैं, इस एक्सप्रेशन को पहले लिखेंगे x cube plus three x square minus x plus one. अब इसमें हम ये माइनस कर देंगे ये पूरे एक्सप्रेशन को, तो हम वहाँ माइनस का साइन देंगे और ब्रैकेट का प्रयोग करते हुए इस एक्सप्रेशन को लिखेंगे। क्या कहता है, five x cube minus two x square plus six x plus seven, bracket बंद।
अब फिर हम लोग आगे बनाते हैं, तो इस एक्सप्रेशन को हम लिखेंगे जैसे तैसे, एक्स क्यूब का x cube plus three x square का three x square minus x plus one. अब इस एक्सप्रेशन जो ब्रैकेट में बंद है तो हम क्या करेंगे, पहले ब्रैकेट को ओपन करेंगे। नियम क्या कहता है कि ब्रैकेट के बाहर यदि माइनस का साइन रहेगा तो ब्रैकेट ओपन करते समय अंदर में जितने भी साइन है वो बदल जाते हैं।
जैसे यहाँ प्लस फाइव एक्स क्यूब है तो क्या हो जाएगा, माइनस फाइव एक्स क्यूब।
यहाँ माइनस टू एक्स स्क्वायर है तो हो जाएगा plus two x square, plus six x है तो हो जाएगा माइनस सिक्स एक्स, और ये प्लस सेवन है तो हो जाएगा माइनस सेवन।
इक्वल टू, अब क्या करेंगे हम, तो जितने भी लाइक टर्म्स हैं सारे लाइक टर्म्स को हम एक तरफ करेंगे। जैसे एक्स क्यूब इसमें है तो एक्स क्यूब वाले जितने भी टर्म्स हैं उसे एक साइड ले आएंगे। ये दोनों को एक साइड लाते हैं, x cube minus five x cube, ठीक है। अब एक्स स्क्वायर वाले टर्म्स को एक तरफ करेंगे, यहाँ क्या है प्लस थ्री एक्स स्क्वायर, और एक्स स्क्वायर वाला कहाँ है, यहाँ पर है, एक्स स्क्वायर यहाँ वाला ले आए, प्लस टू एक्स स्क्वायर। अब हम लोग एक्स वाला लिखेंगे तो यहाँ पर है माइनस एक्स, तो माइनस एक्स, और एक यहाँ है minus six x, minus six x. अब इसको लिखेंगे प्लस वन को प्लस वन और फिर माइनस सेवन। ये जितने भी टर्म्स यहाँ है सभी टर्म्स को हमने लिख लिया। अब हम लोग लाइक टर्म्स को लाइक टर्म्स के साथ माइनस या प्लस जो भी करने के लिए कहा गया वो करेंगे। तो चलिए पहले इन दोनों को सब सॉल्व करेंगे, फिर इन दोनों को सॉल्व करेंगे, फिर इन दोनों को सॉल्व करेंगे, फिर इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। चलिए, एक प्लस है और दूसरा माइनस है, तो जब भी एक प्लस और दूसरा माइनस रहता है तो हम लोग क्या करते हैं, जो अधिक रहता है उसका साइन प्रयोग में लाते हैं और अधिक से कम को सब्ट्रैक्ट करते हैं। तो फाइव एक्स क्यूब में एक्स क्यूब मतलब वन एक्स क्यूब माइनस हो जाएगा, क्या बचेगा फोर एक्स क्यूब। तो यहाँ हम लिखेंगे फोर एक्स क्यूब। अब दूसरा दोनों साइन प्लस है, मतलब जब भी दोनों साइन सेम रहे तो हम लोग दोनों साइन में से एक साइन को प्रयोग में लाते हैं और दोनों को आपस में ऐड करते हैं। तो थ्री एक्स स्क्वायर और टू एक्स स्क्वायर ऐड हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही सोच रहे हैं आप लोग, फाइव एक्स स्क्वायर होगा, राइट।
अब यहाँ पर देखिए दोनों सेम साइन, तो दोनों सेम साइन में हम क्या करेंगे, एक साइन लिख लेंगे और दोनों ऐड हो जाएगा। सिक्स एक्स और वन एक्स कितना हो गया, सेवन एक्स हो गया, यहाँ सेवन एक्स लिख दिए। फिर एक प्लस और एक माइनस, तो जब भी दोनों अपोजिट साइन रहता है तो हम लोग क्या करते हैं, जो नंबर अधिक रहता है उसका साइन प्रयोग में लाते हैं और अधिक से कम को सब्ट्रैक्ट करते हैं। तो सेवन में वन सब्ट्रैक्ट हो जाएगा तो क्या बचेगा, सिक्स बचेगा। तो ये minus four x cube plus five x square minus seven x minus six, इस एक्सप्रेशन को हम लोग इसमें ऐड करेंगे तो हमारा आंसर इतना होगा। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का ये हमारा क्या हुआ, दिस इज आवर आंसर। धन्यवाद बच्चों, उम्मीद करता हूं आप लोगों को समझ में आया होगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।